Hello everyone, welcome back to the Stock Talk with Mayank. Channel की एक और वीडियो में आपका स्वागत है और आज के वीडियो में हम करने वाले हैं Techno-Funda Analysis और जिस stock को मैंने पिक किया है वो है Gujarat Gas Ltd. तो अभी जो stock जो है वो ट्रेड हो रहा है अपने ऑल टाइम हाई से 40% नीचे के लेवल पे। तो करेंगे इसी stock के डिटेल Techno-Funda Analysis. तो पहले हम जाएंगे फंडामेंटल पार्ट पे, देखेंगे कि वहां पर रिसेंटली किस तरह के डेवलपमेंट हो रहे हैं और फिर हम मूव करेंगे टेक्निकल पार्ट पे और देखेंगे कि यहाँ पर हमारे लिए लेवल्स कौन-कौन से इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे हम एक ट्रेड को किस तरीके से प्लान कर सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please press the subscribe button, hit the bell icon so you will get all the notifications instantly. तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं Gujarat Gas Ltd के फंडामेंटल एनालिसिस से। तो सबसे पहले यहाँ पे हम इसके कुछ इंपॉर्टेंट रेशियोज को चेक करने वाले हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर मार्केट कैप की बात की जाए तो 32,000 करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है, मतलब कंपनी जो एक लार्ज कैप कंपनी है। नेक्स्ट अगर इंडस्ट्री पी की बात की जाए तो इंडस्ट्री जो है वो ट्रेड हो रही है 25.7 के पी पे, वहीं stock जो है वो ट्रेड हो रहा है 20.9 के पी पे। तो वैल्यूएशन वाइज कहीं ना कहीं थोड़ा सा सस्ता मुझे लग रहा है। नेक्स्ट अगर प्रमोटर होल्डिंग की बात की जाए तो stock में प्रमोटर होल्डिंग है 61% के आसपास और यहाँ पे अगर प्लेज की बात की जाए तो प्रमोटर का कोई भी स्टेक यहाँ पर प्लेज नहीं है। नेक्स्ट अगर डेट की बात की जाए तो कंपनी का जो डेट है वो है 152 करोड़ के आसपास, जो कि नेग्लिजिबल है, बिकॉज यहाँ पे आप देखेंगे कि डेट टू इक्विटी रेशियो जो है वो 0.02% के आसपास का है। नेक्स्ट अगर सेल्स ग्रोथ की बात की जाए लास्ट 3 ईयर की, तो कंपनी की जो लास्ट 3 ईयर की सेल्स ग्रोथ है वो है 17.6%। वहीं लास्ट 3 ईयर का अगर प्रॉफिट ग्रोथ देखा जाए तो 8.4% के आसपास का प्रॉफिट ग्रोथ है, जो कि काफी अच्छा मुझे लग रहा है। वहीं अगर रिटर्न ऑन इक्विटी की बात की जाए तो 24.2% का रिटर्न ऑन इक्विटी है। वहीं लास्ट 3 ईयर के रिटर्न ऑन इक्विटी की बात की जाए तो 26.8% का रिटर्न ऑन इक्विटी कंपनी ने जनरेट किया है। तो यहाँ रेशियोज में तो मुझे कुछ भी कमी यहाँ पर नजर नहीं आ रही है। और अब चलते हैं इसके एनुअल रिजल्ट्स की तरफ। और अब हम यहाँ पे कंपनी के एनुअल रिजल्ट्स को चेक करने वाले हैं, annual profit and loss statement को चेक करने वाले हैं। अब यहाँ पे हम एनुअल रिजल्ट्स को इसलिए चेक कर रहे हैं बिकॉज यहाँ पे हम थोड़ा लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर सेल्स की बात करें तो यहाँ पर आप देखें मार्च 2015 में इनकी जो सेल्स थी वो थी 9000 करोड़ के आसपास और 2016 और 2017 की बात करें तो इनकी जो सेल्स थी वो अच्छी खासी ड्रॉप यहाँ पे हमको देखने को मिला। मार्च 2016 में भी हम देखें तो करीब करीब 32-33% के आसपास का ड्रॉप देखने को मिला कंपेयर टू लास्ट ईयर। और वहीं मार्च 2017 में भी इनकी जो सेल्स है वो compare to last year 16% तक ड्रॉप हुई थी। उसके बाद मार्च 2018 से कंटिन्यू फिर से एक इंप्रूवमेंट हमको देखने को मिला सेल्स ग्रोथ में और फिर फाइनली मार्च 2021 में इनकी सेल्स जो फिर से ड्रॉप हो गई लगभग 4% से, और ये इसका जो रीजन था वो था कोरोना क्राइसिस। कोरोना क्राइसिस के कारण यहाँ पर इनकी सेल्स जो थोड़ी सी ड्रॉप हुई थी 2021 में। उसके बाद आप देखेंगे तो फिर से एक अच्छी खासी सेल्स ग्रोथ हमको यहाँ पर देखने को मिली है। तो नेक्स्ट अगर बात करें इनके नेट प्रॉफिट की, तो इनका जो नेट प्रॉफिट था 447 करोड़ के आसपास का, क्योंकि यहाँ पे इनकी सेल्स काफी अच्छी थी 9000 करोड़ की। फिर यहाँ पे ड्रॉप हुआ बिकॉज ऑफ सेल्स में अच्छा खासा ड्रॉप हमको देखने को मिला 2016 में। उसके बाद आप देखेंगे तो कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट हमको देखने को मिला है इनके नेट प्रॉफिट में, कंटिन्यू इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे आप एक बात नोटिस करेंगे कि यहाँ पर आप देखेंगे तो सेल्स तो यहाँ पे डाउन हो चुकी थी 2017 में, बट यहाँ पे इनका जो नेट प्रॉफिट है वो इंप्रूव हो गया था। इसके पीछे का क्या रीजन है, तो इसके पीछे के दो रीजन है। एक तो है आपका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन, दूसरा है इंटरेस्ट कॉस्ट। तो यहाँ पे इनका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन था 2016 में वो 12% के आसपास का था, वहीं जो कि इंप्रूव होके हो गया था 15%। ये जो इंप्रूव हुआ ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन, इसी की वजह से इनका जो नेट प्रॉफिट है वो भी इंप्रूव यहाँ पर हो गया। नेक्स्ट आप यहाँ भी देखेंगे तो मार्च 2020 में 16% के ऑपरेटिंग प्रॉफिट पे कंपनी ने काम किया और इन्होंने जो अपना नेट प्रॉफिट जनरेट किया वो था 1200 करोड़ के आसपास। वहीं इन्होंने मार्च 21 में जो कोरोना क्राइसिस आया था उस टाइम पे इनकी सेल्स तो अच्छे खासी ड्रॉप हुई, बट यहाँ पर इनका जो मार्जिन था वो अच्छा खासा इंप्रूव हुआ। 21% के मार्जिन पे कंपनी ने काम किया और यहाँ पे एक अच्छा खासा नेट प्रॉफिट भी जनरेट किया। तो नेट प्रॉफिट कंटिन्यू बढ़ रहा है। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज जो आप देखेंगे कि इंटरेस्ट कॉस्ट, इंटरेस्ट कॉस्ट आप देखेंगे कंटिन्यूस धीरे धीरे इन्होंने अपने इंटरेस्ट कॉस्ट को कम किया बिकॉज इन्होंने टाइम टू टाइम अपने लोन का रीपेमेंट किया है। तो ये एक काफी अच्छी चीज मुझे यहाँ पर लग रही है। और अब चलते हैं इसके बैलेंस शीट की तरफ और देखते हैं कि वहां पर किस तरह के डेवलपमेंट हमको देखने को मिलते हैं। तो अभी हम यहाँ पे कंपनी की बैलेंस शीट को चेक करने वाले हैं और बैलेंस शीट पे हम मोस्टली दो चीजों को डिस्कस करते हैं, वो है रिजर्व्स और बोरोइंग। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे आप देखें मार्च 2015 में कंपनी की जो बोरोइंग थी वो थी 3200 करोड़ के आसपास की और वहीं रिजर्व्स जो थे कंपनी के वो थे 1870 रुपए के आसपास। मतलब यहाँ पे बोरोइंग ज्यादा थी और रिजर्व्स कम थे कंपनी के। और फिर यहाँ पे आप देखेंगे धीरे धीरे इन्होंने अपने बोरोइंग को कम करना शुरू किया, टाइम टू टाइम अपने लोन का रिपेमेंट किया और करंटली इनकी जो बोरोइंग है वो है 152 करोड़ के आसपास की। और वहीं दूसरी तरफ बोरोइंग को तो कम किया ही किया, साथ ही साथ इन्होंने रिजर्व्स को भी इंप्रूव करना स्टार्ट किया, धीरे धीरे अपने रिजर्व्स को बढ़ाया इन्होंने। और करंटली आप देखेंगे तो इनके जो रिजर्व्स है वो अपनी बोरोइंग से काफी ज्यादा हो चुके हैं। और जिस तरीके से इन्होंने अपने लोन का रिपेमेंट किया है और जिस तरह से कर रहे हैं उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि आने वाले एक या दो साल में ये जीरो डेट कंपनी बन सकती है। तो ये तो काफी अच्छे डेवलपमेंट मुझे यहाँ पर देखने को मिले हैं। तो ये तो हो गई बात बैलेंस शीट की और अब हम चलते हैं कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की तरफ। और अब हम यहाँ पे कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न को डिस्कस करने वाले हैं। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात की जाए तो सबसे पहले यहाँ पे हम प्रमोटर के स्टेक को देखेंगे। तो प्रमोटर के स्टेक को देखेंगे तो सितंबर 2020 में 60.89% का स्टेक था, जो कि इनका अभी तक आप देखेंगे तो कांस्टेंट है 60.89% के आसपास। नेक्स्ट अगर एफआईएस की बात की जाए तो एफआईएस की जो होल्डिंग थी सितंबर 2020 में वो थी 9.07% के आसपास। धीरे धीरे यहाँ पे आप देखें इन्होंने अपने स्टेक को रिड्यूस किया और इनका करंट स्टेक जो है वो है 4.47% के आसपास। वहीं अगर नेक्स्ट डीआईएस की बात करें तो डीआईएस का जो स्टेक था सितंबर 2020 में वो था 7.31 और धीरे धीरे इन्होंने अपने स्टेक को यहाँ पर इंक्रीज किया और करंट स्टेक इनका जो है वो है 13.28% के आसपास। मतलब यहाँ पे आप कह सकते हैं कि जो एफआईएस ने माल बेचा है उसको डीआईएस ने बाय किया है। नेक्स्ट अगर बात की जाए गवर्नमेंट की तो यहाँ पे गवर्नमेंट का भी स्टेक है 7% के आसपास। नेक्स्ट अगर पब्लिक की बात की जाए, पब्लिक का करंट स्टेक है 14.34% के आसपास। और वहीं अगर हम पब्लिक में अगर चेक करते हैं तो 6.82% के आसपास का स्टेक जो है वो है जीएसएफसीएल के पास। तो मतलब यहाँ पे अगर इन सबको हम कैलकुलेट करें, ये सारी होल्डिंग को अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो मोटा मोटा यहाँ पे कैलकुलेशन निकल के आती है 92.47% के आसपास। मतलब 92.4% स्टेक जो है वो स्ट्रॉन्ग हैंड के पास है। मतलब बचा कितना, अब बच गया 7.53%, मतलब 7.53 जो है वो फ्री फ्लोट अवेलेबल है। अब फ्री फ्लोट को आप कुछ इस तरीके से कंपेयर कर सकते हैं कि ये होता है आपकी सप्लाई, तो सप्लाई यहाँ पे काफी कम है, तो ज्यादा डाउन साइड stock में हम यहाँ पर एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। तो ये थे stock के फंडामेंटल एनालिसिस। और अब हम जाएंगे टेक्निकल पार्ट पे, और टेक्निकल पार्ट पे जाने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, एनालिसिस पसंद आ रहा है, तो प्लीज वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल के सपोर्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें, जिससे कि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको इंस्टेंटली मिल सके। तो चलिए आप चलते हैं इसके टेक्निकल पार्ट पे और देखते हैं कि वहां पर किस तरह के डेवलपमेंट हो रहे हैं और वहां पे कौन कौन से लेवल्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। और अब हम यहाँ पे Gujarat Gas Ltd के टेक्निकल एनालिसिस करने वाले हैं। तो टेक्निकल एनालिसिस में सबसे पहले हम यहाँ पे इसकी ओवरऑल करेक्शन को देखेंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे इसने अपना एक हाई लगाया था 786 का। 786 का हाई लगने में इसमें जो करेक्शन आई थी वो थी 48% की, और करंटली भी आप देखेंगे तो ये अपने ऑल टाइम हाई से 40% नीचे के लेवल पे ट्रेड हो रहा है। अब नेक्स्ट बात की जाए तो ये आप पैटर्न देख रहे हैं, ये इसको हार्मोनिक का बुलिश बेट पैटर्न कहते हैं। ये इसका पीआरजेड लेवल होता है, डी पॉइंट डॉट रिवर्सल वहां से हमको देखने को मिला। और ये इमेज मैंने आपके साथ शेयर भी की थी जब ये अपने 480 के लेवल के आसपास ट्रेड हो रहा था, तो उसका भी स्क्रीनशॉट आपको यहाँ पे साइड में दिख जाएगा। उसके बाद क्या हुआ, stock ने अपने एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न की रेंज में ट्रेड करना शुरू किया और अब यहाँ पे अभी ब्रेकआउट हुआ नहीं है। जब भी यहाँ पे ब्रेकआउट होगा तो यहाँ पे एक अच्छे खासे अपसाइड stock में बन सकता है। नेक्स्ट अगर बात की जाए तो वो है हमारी ये लॉन्ग टर्म ट्रेंड लाइन। तो ये long, long term trend line का भी एक अच्छा खासा सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो अगर ये इन केस इस ट्रायंगल पैटर्न को ब्रेक करता है तो ये नेक्स्ट सपोर्ट इसको इस ट्रेंड लाइन से मिल सकता है। तो ये तो था stock का ओवरऑल स्ट्रक्चर। और अब हम बात करते हैं ट्रेड प्लान की और देखते हैं कि यहाँ पर हम एक ट्रेड को किस तरीके से प्लान कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर बात की जाए इन्वेस्टमेंट पर्पज से, तो इन्वेस्टमेंट पर्पज से आप करंट लेवल पे बिल्कुल बाय कर सकते हैं। करंटली ये ट्रेड हो रहा है फोर सिक्सटी फोर रुपीज के आसपास, तो यहाँ पे आप बिल्कुल बाय कर सकते हैं। और इसमें अगर कोई फर्दर डिप मिलता है ट्रेंड लाइन के आसपास 400, 420 के आसपास, तो वहां भी आप इसको एक्यूमुलेट कर सकते हैं। और टारगेट की बात की जाए तो यहाँ पे मिनिमम टारगेट जो मैं एक्सपेक्ट करूंगा ऑल टाइम हाई का 780 के आसपास, जो कि करंट लेवल से भी अगर कैलकुलेट करते हैं तो ऑलमोस्ट 60-65% तक के अपसाइड पोटेंशियल मुझे यहाँ पे नजर आ रहा है। तो ये थे Gujarat Gas के डिटेल Techno-Funda Analysis. तो आज की वीडियो को यहीं एंड करते हैं। और वीडियो को एंड करने से पहले आपको एक छोटा सा डिस्क्लेमर दे दूं कि वीडियो में जो भी stocks या चार्ट्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूं वो मेरी पर्सनल स्टडी है, मेरा पर्सनल ओपिनियन है। तो यहाँ पे आपको कोई भी डायरेक्ट बाइंग या सेलिंग की एडवाइस नहीं है। तो अगर आप कोई भी बाइंग या सेलिंग करना चाहते हैं तो प्लीज एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर से कंसल्ट करें। तो आज की वीडियो को यहीं एंड करते हैं। और अगर वीडियो पसंद आई है, एनालिसिस पसंद आया तो प्लीज वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल के सपोर्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें, जिससे कि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको इंस्टेंटली मिल सके। तो मिलते हैं एक और वीडियो में एक और एनालिसिस के साथ। तब तक के लिए keep watching, keep learning, keep growing. Thank you, thank you for watching the video.